दोस्तों, मैं सौरभ मलिक आप सभी का Only Top Study चैनल पर स्वागत करता हूँ। आज की वीडियो में हम देखने वाले हैं भारत में प्रथम जीके से संबंधित 27 ऐसे महत्वपूर्ण प्रश्न दोस्तों जो कि अक्सर परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। आप लोग इस वीडियो को ध्यान से देखिए, 27 में से कितने सही कर पा रहे हैं, अपना स्कोर कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। प्यारे दोस्तों, ब्रिटिश संसद का सदस्य बनने वाला प्रथम भारतीय का क्या नाम है, ये आपके लिए टेस्ट क्वेश्चन है जिसका आंसर सभी को कमेंट बॉक्स में बताना है। इसका सही उत्तर आपको वीडियो के दौरान बता दिया जाएगा। चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, प्रथम भारतीय पायलट का क्या नाम है? अगर आपको आंसर पता है दोस्तों कमेंट बॉक्स में बताना। तो इस क्वेश्चन का सही उत्तर रहेगा, प्रथम भारतीय पायलट का नाम है जे आर डी टाटा, यानी कि सही उत्तर रहेगा ए। ठीक है जी, चलिए, भारत आने वाले प्रथम ब्रिटिश प्रधानमंत्री का क्या नाम है? राइट आंसर रहेगा हेराल्ड मैकमिलन, यानी कि सही उत्तर दोस्तों ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आता है, ओलंपिक में वैयक्तिक स्पर्धा में भारत के लिए स्वर्ण पदक विजेता कौन है? सही आंसर रहेगा अभिनव बिंद्रा जी, यानी कि सी राइट आंसर हो जाएगा तीसरे क्वेश्चन का सही उत्तर। क्वेश्चन नंबर फोर है, इंग्लिश चैनल पार करने वाला प्रथम भारतीय का क्या नाम है? इंग्लिश चैनल पार करने वाला प्रथम भारतीय का नाम मेरे प्यारे दोस्तों क्या है? Mihir Sen. Question number four का राइट आंसर डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फाइव है, रेमन मैग्सेसे अवार्ड विजेता प्रथम भारतीय का क्या नाम है? राइट आंसर रहेगा आचार्य विनोबा भावे जी, यानी कि पांचवें क्वेश्चन का राइट आंसर ए हो जाएगा। प्यारे दोस्तों, अगर आप लोग किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी करते हैं तो आप हमारी मास्टर PDF ले सकते हैं मात्र एक सौ सत्तर रुपये में। PDF के अंदर आपको सारे सब्जेक्ट मिलते हैं, पूरी लाइफ टाइम के लिए पूरा सिलेबस आपका कवर हो जाता है। और इस PDF का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स और हमारे व्हाट्सअप नंबर दोनों जगह मिलेगा। लिंक पर क्लिक करना है, पेमेंट करना है, PDF आपको तुरंत ही मिल जाती है। छठा क्वेश्चन है, भारत का भ्रमण करने वाले प्रथम चीनी यात्री का क्या नाम है? तो सही उत्तर रहेगा फायान, यानी कि ए राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा। सातवां क्वेश्चन है, भारत रत्न से सम्मानित होने वाले प्रथम विदेशी नागरिक कौन थे?
तो प्यारे दोस्तों, इस क्वेश्चन का सही उत्तर रहेगा खान अब्दुल गफ्फार खान, यानी कि सातवें क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ए। क्वेश्चन नंबर एट है, प्रथम भारतीय नौसेनाध्यक्ष का क्या नाम है? सही उत्तर रहेगा रामदास कटारी, यानी कि बी राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा। नौवां क्वेश्चन है, स्वतंत्र भारत का प्रथम तथा अंतिम भारतीय गवर्नर जनरल कौन थे? राइट आंसर रहेगा चक्रवर्ती राजगोपालाचारी, यानी कि राइट आंसर सी हो जाएगा दोस्तों। दसवां क्वेश्चन है, नीति आयोग का प्रथम अध्यक्ष कौन है? नीति आयोग का प्रथम अध्यक्ष बनने वाले दोस्तों नरेंद्र मोदी जी हैं, यानी कि डी राइट आंसर हो जाएगा। ग्यारहवां क्वेश्चन है, राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम अध्यक्ष का क्या नाम है? तो डब्ल्यू सी बनर्जी इस क्वेश्चन का सही आंसर रहेगा, यानी कि A is the right answer. बारहवां क्वेश्चन है, राष्ट्रीय कांग्रेस के सम्मेलन में भारत की स्वतंत्रता का प्रस्ताव पेश करने वाले प्रथम व्यक्ति का क्या नाम है? सेशन आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करना, अपने दोस्तों के साथ में ग्रुप्स में जरूर शेयर करना। और अभी तक जितनी भी वीडियो अपलोड हुई है Topic Wise GK की, जो कि दोपहर में दो बजे आती है, उन सभी की प्लेलिस्ट के लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, वहां से सारी वीडियोस आप लोग देख सकते हैं। राइट आंसर रहेगा हसरत मोहानी, यानी कि राइट आंसर दोस्तों बी हो जाएगा। तेरहवां क्वेश्चन है, मुगल दरबार में आने वाला प्रथम अंग्रेज का क्या नाम है? थर्टीन क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा विलियम हॉकिंस, यानी कि राइट आंसर ए हो जाएगा दोस्तों। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, भारत आने वाले प्रथम रूसी प्रधानमंत्री का क्या नाम है? निको, निकोलाई बल्गारिन, यानी कि राइट आंसर दोस्तों डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, भारत में प्रिंटिंग प्रेस या प्रथम समाचार पत्र प्रारंभ करने वाला प्रथम व्यक्ति का क्या नाम है? सही उत्तर रहेगा दोस्तों जेम्स अगस्टम हिक्की, यानी कि राइट आंसर बी हो जाएगा।
सोलहवां क्वेश्चन है, ब्रिटिश संसद का सदस्य बनने वाला प्रथम भारतीय का क्या नाम है? ये मैंने आप लोगों से टेस्ट क्वेश्चन भी पूछा था, तो इसका आंसर जरूर जान लीजिए। सोलहवें क्वेश्चन का सही उत्तर रहेगा दादा भाई नौरोजी, यानी कि A is the right answer भाई। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है, गोल्डन ग्लोब अवार्ड के प्रथम भारतीय विजेता का क्या नाम है? सत्रहवें क्वेश्चन का सही उत्तर रहेगा ए आर रहमान, यानी कि सी राइट आंसर हो जाएगा। अठारहवें क्वेश्चन का आंसर बताइएगा, लोकसभा के प्रथम उपाध्यक्ष का क्या नाम है? तो सही आंसर रहेगा सी श्री एम अनंत श्यानम अयंगर, यानी कि राइट आंसर ए हो जाएगा दोस्तों अठारहवें क्वेश्चन का सही उत्तर। उन्नीसवां क्वेश्चन है, भारत के प्रथम पूर्णतः गैर कांग्रेसी प्रधानमंत्री का क्या नाम है? उन्नीसवें क्वेश्चन का सही उत्तर रहेगा अटल बिहारी वाजपेयी जी, यानी कि राइट आंसर बी हो जाएगा उन्नीसवें क्वेश्चन का सही उत्तर। बीसवां क्वेश्चन है, एक दिवसीय क्रिकेट में दोहरा शतक लगाने वाले प्रथम भारतीय का क्या नाम है? बीसवें क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा सचिन तेंदुलकर। बीसवें का सही आंसर दोस्तों सी हो जाएगा। इक्कीसवां क्वेश्चन है, भारत के पहले शिक्षा मंत्री का क्या नाम है? भारत के पहले शिक्षा मंत्री का क्या नाम है दोस्तों? सही उत्तर रहेगा मौलाना अबुल कलाम आजाद, यानी कि राइट आंसर बी हो जाएगा इक्कीसवें क्वेश्चन का सही उत्तर। बाईसवां क्वेश्चन है, भारत आने वाले प्रथम अमेरिकी राष्ट्रपति का क्या नाम है? डिवाइड डी और ये यानी कि राइट आंसर दोस्तों ए हो जाएगा। तेईसवां क्वेश्चन है, लगातार दो बार ओलंपिक में पदक प्राप्त करता का क्या नाम है? सुशील कुमार दोस्तों राइट आंसर रहेगा, यानी कि तेईसवें क्वेश्चन का राइट आंसर ए हो जाएगा। चौबीसवां क्वेश्चन है, चिकित्सा के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार पाने वाले प्रथम भारतीय मूल के वैज्ञानिक का क्या नाम है?
चौबीसवें क्वेश्चन का सही उत्तर रहेगा हरगोविंद खुराना, यानी कि राइट आंसर सी हो जाएगा इस क्वेश्चन का सही उत्तर। पच्चीसवां क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष कौन थे? तो सही उत्तर रहेगा बदरुद्दीन तैयब जी, यानी कि C is the right answer. Question number twenty six है, प्रथम भारतीय थल सेना का क्या नाम है? तो सही आंसर क्या रहेगा दोस्तों? प्रथम भारतीय थल सेना का अध्यक्ष का क्या नाम है? के एम करियप्पा, यानी कि ए राइट आंसर रहेगा छब्बीसवें क्वेश्चन का सही उत्तर। सत्ताईसवां क्वेश्चन है, अंतरिक्ष में पहुंचने वाले प्रथम भारतीय का क्या नाम है? तो सही आंसर रहेगा राकेश शर्मा, यानी कि A is the right answer. मेरे प्यारे दोस्तों, सबसे पहले तो आप लोग बताएंगे कि 27 में से कितने सही किए हैं, ठीक है। भारत का भ्रमण करने वाले प्रथम चीनी यात्री का क्या नाम है? ये आपके लिए टेस्ट क्वेश्चन है। इसका आंसर फटाफट कमेंट बॉक्स में बता दीजिए। और प्यारे दोस्तों, अगर आप लोगों ने अभी तक हमारी मास्टर PDF नहीं ली है तो फटाफट लीजिए इसको, क्योंकि इसमें सारे के सारे सब्जेक्ट आपको मिलते हैं पूरी लाइफ टाइम के लिए, वो भी मात्र एक सौ सत्तर रुपये में। अब इसके प्राइस भी बढ़ने वाले हैं दोस्तों, आ, इसके प्राइस वन सेवेंटी रुपीज़ से बढ़ के टू ट्वेंटी तक हो जाएंगे। तो फटाफट अगर आप लोगों ने PDF नहीं ली है तो ले लीजिए, बहुत ही महत्वपूर्ण PDF है। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो लाइक शेयर करिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को ऑन रखिए ताकि आगे आने वाली कोई भी वीडियो मिस ना हो। और PDF लेने के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स और हमारे व्हाट्सअप नंबर दोनों जगह लिंक है भाई, लिंक पर क्लिक करके पेमेंट करके आप PDF प्राप्त कर सकते हैं। Thank you so much, bye bye everyone.